नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Pranjali आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों आज हम बात करेंगे सांस फूलने की शिकायत, यानी कि जिसको हम ब्रेथलेसनेस बोलते हैं या मेडिकल टर्मिनोलॉजी में डिस्निया बोलते हैं। डिस्निया एक ऐसा टर्म है दोस्तों, उसमें बहुत सारी अंडरलाइन डिजीजेस आ सकती हैं। तो आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि क्या कारण हो सकते हैं हमारे सांस फूलने के पीछे, किन मेडिकल कंडीशन में डिस्निया बहुत ज़्यादा होता है और ऐसी कौन सी homeopathic medicine हैं जिसको आप अपनी डिस्निया यानी कि ब्रेथलेस कंडीशन में प्रयोग कर सकते हैं। मैं डिजीज़ वाइज आपको बताऊंगी कि किस डिजीज़ में आपको कौन सी दवा का प्रयोग करना है। तो ये वीडियो दोस्तों आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, आप इसको अंत तक ज़रूर देखें और मेरे साथ बने रहें दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम ये जानते हैं कि डिस्निया, जिसे हम ब्रेथलेसनेस या शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ बोलते हैं या सांस फूलना बोलते हैं, क्या होता है। जब भी हमें डिस्निया या ब्रेथलेसनेस होती है, मीन्स हमें सांस लेने में दिक्कत हो रही है, हमारा जो एयर पैसेज है वो हमें पर्याप्त मात्रा में एयर प्रोवाइड नहीं कर पा रहा है, जिसके फलस्वरूप हमें एक शॉर्टनेस फील होती है ब्रीथ की। आपको लगता है कि आपको अंदर सांस अंदर भरते नहीं बन रहा है। अब यूजुअली अगर देखा जाए कि किसी को शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ या ब्रेथलेसनेस या जो डिस्निया की कंडीशन हो रही है उसके पीछे लंग्स या हार्ट इन्वॉल्व होते हैं, but in other cases also बहुत सारे कारण होते हैं जिनके वजह से हमें शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ हो रही है। नॉर्मल कंडीशन में भी अगर मैं बताऊं तो अगर आप बहुत तेज़ी से दौड़ रहे हैं या फिर आप कोई हेवी एक्सरसाइज कर रहे हैं, उस टाइम पर भी आपको थोड़े समय के लिए शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ महसूस हो सकती है, क्योंकि आपको उस समय इतना प्रॉपर एयर फ्लो नहीं मिल पा रहा है। इसके अलावा जो बीमारियों की अगर मैं बात करूं तो बहुत सारी ऐसी बीमारियां हैं जैसे आपके शरीर में वीकनेस का होना, आपके शरीर में खून के कमी का होना, लाइक जैसे आपके बॉडी में हीमोग्लोबिन अगर पुअर है तो भी इस स्टेट में आपको शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ देखने को मिल सकती है। अगर मैं बात करूं टाइप ऑफ डिस्निया की तो एक एक्यूट एंड क्रॉनिक दो टाइप ऑफ डिस्निया देखने को मिल सकता है। एक्यूट का मतलब है कि आपको एकदम अचानक से सांस फूलने की शिकायत देखने को मिल रही है और वो बहुत लॉन्ग लास्टिंग नहीं होती, थोड़े समय के लिए हो रही है और इसमें आपको बहुत सिवियरिटी महसूस हो रही है, एकदम एक्यूट कंडीशन हो रही है। ये कंडीशन आपको हो सकती है आ, किसी भी आ, या तो एनजाइटी की कंडीशन में हो सकती है या फिर आपके हार्ट रिलेटेड कोई ट्रबल आई है, लाइक कार्डियक अरेस्ट की कंडीशन आ रही है, या फिर आपको एस्थमा अटैक आया हुआ है, या आप किसी ऐसी चीज़ों से एलर्जिक हैं, लाइक आपको अगर जैसे एनाफिलेक्टिक शॉक बोलते हैं कि आपको कुछ ऐसा मेडिसिनली इंड्यूस किया गया है और उसके बाद से आपकी बॉडी एलर्जिकली रिस्पॉन्ड कर रही है। एलर्जी के वजह से आपकी बॉडी में क्या होता है कि जो आपका ये ट्रैकिया है, जो आपकी एयर विंड है, उसमें कंस्ट्रिक्शन आने लगता है और उसके वजह से आपको सांस लेने में दिक्कत होने लगती है, which is a acute condition which is called acute dyspnoea, यानी कि अचानक से आपके सांस फूलने की प्रवृत्ति आपको देखने को मिल रही है। क्रॉनिक डिस्निया की बात करें तो अगर आप किसी क्रॉनिक इलनेस से सफ़रर हैं, पुरानी बीमारी से सफ़रर हैं, शरीर बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, उस समय भी आपको परसिस्टेंट ये चीज़ देखने को मिल सकती है।
आप सीओपीडी पेशेंट हैं, आप लंग्स की किसी डिजीज़ से सफ़रर हैं, लंग्स फाइब्रोसिस से सफ़रर हैं, ब्रोंकिएक्टेसिस से सफ़रर हैं, तो उन सब में प्रोलॉन्ग यानी कि क्रॉनिक डिस्निया की कंडीशन देखने को मिलती है कि हमेशा ही आपको थोड़ा सा भी एक्सर्शन पड़ने पे आपको सांस फूलने लगे। बट एक्यूट कंडीशन में ऐसा नहीं होगा, एक्यूट में आपको अचानक से बिल्कुल ये परेशानी देखने को मिल सकती है। ये हो गई एक्यूट एंड क्रॉनिक की कंडीशन, लेकिन आपको क्रॉनिक से ज़्यादा एक्यूट वाले पे ध्यान रखना है, क्योंकि एक्यूट कंडीशन में कभी-कभी आपको जो कार्डियक अरेस्ट की कंडीशन हो रही है या पल्मोनरी एम्बोलिज्म हो गया है, आपके लंग्स में कुछ ऐसी कंडीशन हुई है, उसमें आपको ये परिस्थिति बन रही है, तो आपको ज़्यादा कंसर्न रहना है अपने एक्यूट डिस्निया के कंडीशन में। अब बात करते हैं हमें सिम्टम्स कैसे देखने को मिलेंगे। सिम्टम्स ऑफकोर्स फर्स्ट जो प्राइमरी सिम्टम आपको देखने को मिलेगा कि आपको सांस लेने में दिक्कत होगी, आपको चेस्ट पे एक भारीपन महसूस हो सकता है, हेवीनेस महसूस हो सकती है, कंजेस्टिव फीलिंग आएगी, जैसे लग रहा है आपका लंग्स या हार्ट बिल्कुल जकड़ रहा है, आपको पेल्पिटेशन वाली हिस्ट्री कंडीशन देखने को मिल सकती है, स्वेटिंग देखने को मिल सकती है, साथ में लाइक आंखों के आगे अंधेरा देखने को मिल सकता है। ये सारे सिम्टम्स एंड ऑक्सीजन ड्रॉप भी देखने को मिल सकता है इन सिचुएशन में आपको ये सारे एक्यूट कंडीशन में आपको ये सारी चीज़ें देखने को मिल सकती हैं। हो सकता है क्रॉनिक कंडीशन में आपको इतने डोमिनेंट सिम्टम इसके ना मिले, लेकिन इससे मिलते जुलते लेकिन थोड़े से लेस प्रोमिनेंट सिम्टम आपको देखने को मिल सकते हैं in chronic dyspnoea condition also. अब बात करते हैं कुछ homeopathic medicine के बारे में कि अगर जिस डिजीज़ से आप सफ़रर हैं उनसे रिलेटेड आप जो मेडिसिन प्रयोग कर सकते हैं, ये आपको बहुत हेल्प करेंगी आपके डिस्निया को कंट्रोल करने में। सबसे पहले हम बात करेंगे कार्डियक जो डिस्निया है, मतलब अगर आपके लंग्स एंड हार्ट के वजह से, पल्मोनरी एंड कार्डियक कंडीशन के वजह से अगर आपको डिस्निया क्रिएट हो रहा है, आपको सांस फूलने की कंडीशन आ रही है, उसमें आपको कौन सी दवाओं का प्रयोग करना है। आपको दो मदर टिंचर्स लेने हैं, एक है एस्पिडो मदर टिंचर, दूसरा है क्रेटेगस मदर टिंचर। ये दोनों ही आप 30 एम एल की बॉटल लाकर उनकी पाँच पाँच बूंद आप अगर बहुत ज़्यादा अफेक्टेड हैं तो आप 10 बूंद शुरुआत में ले सकते हैं, अदरवाइज़ पाँच पाँच बूंद आप एक चौथाई कप गर्म पानी में ले डाल के दिन में तीन बार लेना शुरू करें, ये आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। पहली बात, अगर आप एक्यूट डिस्निया से सफ़रर हैं, please don't go for self medication, immediately आप पहले हॉस्पिटल अप्रोच करें, क्योंकि ये कंडीशन आपके लिए जानलेवा भी हो सकती है। ये दवा जो मैं बता रही हूँ ये क्रॉनिक डिस्निया के ऊपर ज़्यादा अच्छा काम करेंगी। अगर आप बहुत लंबे समय से डिस्निया से सफ़र रहे हैं, आपको हिस्ट्री है कि आपकी हार्ट एंड लंग्स में कुछ इशू है, इसके वजह से आपको सांस फूलने की प्रवृत्ति है, तो आप इन दोनों दवाओं को प्रयोग करके अपने क्रॉनिक डिस्निया की कंडीशन को ठीक कर सकते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन है दोस्तों एंटीमोनियम आर्स, आर्सेनिकम या आर्स बोल लें या एंटम आर्स जो है थर्टी पोटेंसी में प्रयोग करनी है। ये आपको उन कंडीशन में प्रयोग करनी है जब आपके लंग्स में आपको लग रहा है बहुत ज़्यादा कंजेशन हो, उसमें स्वेलिंग हो, और आपका जो एयर पैसेज है काफ़ी ज़्यादा कंस्ट्रिक्टेड फील हो रहा हो, उस परिस्थिति में या आप बहुत क्रॉनिकली कफ कोल्ड से सफ़र रहे हैं, आपके लंग में लंग्स में काफ़ी ज़्यादा कंजेशन है, उस कंडीशन में एंटम आर्स थर्टी पोटेंसी में आप यूज़ करें। जो ब्रेथलेसनेस वाला एपिसोड है ये उसको कम करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। आपको इसकी दो बूंद लेनी है डायरेक्टली ऑन टंग, डायरेक्टली नहीं ले सकते तो आप एक चम्मच पानी में डाल के दिन में तीन बार इसका प्रयोग कर सकते हैं। ये आपके ब्रेथलेस एपिसोड्स को काफ़ी हद तक कम कर देगा। नेक्स्ट मेडिसिन है दोस्तों एम्ब्रा ग्रेशिया थर्टी पोटेंसी में। ये उन लोगों को यूज़ करनी है जो पब्लिकली अगर किसी में एक्सपोज होते हैं तो उनको नर्वसनेस की वजह से सांस फूलने लगती है। ये एनजाइटी के पेशेंट्स में बहुत ज़्यादा कॉमन देखने को मिलता है कि अगर आप भीड़ भाड़ वाले इलाके में गए हैं, आपको बहुत लाइक जो है ना सफोकेशन सा फील हो रहा है, बहुत ज़्यादा डिस्निया महसूस होने लग रहा है, वो लोग जो एम्ब्रा ग्रेशिया है उसकी थर्टी पोटेंसी को दो बूंद दिन में तीन बार लेना शुरू करें। अगर बहुत फ्रीक्वेंट एपिसोड्स होते हैं तो कम से कम वन मंथ लेके बंद कर दें, otherwise just uses on S O S basis कि जब भी आपको ऐसा लग रहा है तो आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन है दोस्तों एक्टिया स्पाइकेटा, आपको थर्टी सी एच में यूज़ करनी है। ये उन पेशेंट्स पे बहुत अच्छी काम करती है जो अचानक से जैसे ठंड में एक्सपोज हुए और एक्सपोजर की वजह से उनको सडन सांस फूलने जैसी परेशानी दिखने लगी। तो वो जो लोग अभी जैसे ठंड बहुत ज़्यादा पड़ रही है उन लोगों को ये ज़रूर यूज़ करना चाहिए। स्पेशली अगर बच्चे ऐसा है कि एकदम ठंड में निकलने से उनको बहुत ज़्यादा कंजेस्टिव फील हो रहा है, सांस लेने में बच्चे को दिक्कत लग रही है या बुज़ुर्गों को ऐसी दिक्कत लग रही है, आप उनको एक्टिया स्पाइकेटा की थर्टी सी एच की दो दो बूंद आप दिन में तीन बार दें। अगर बहुत एक्यूट कंडीशन में है तो आप हर एक घंटे पर इसका प्रयोग कर सकते हैं टिल कंडीशन उनकी सेटल हो जाए, आप तब तक इसको दें, वापस फिर three times in a day पे स्विच कर जाएं। ये आपके जो कोल्ड एक्सपोजर की वजह से जो डिस्निया हो रहा है उसको ठीक करने में बहुत हेल्प करेगी। नेक्स्ट कंडीशन आती है कि जब आपके शरीर बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो, आपके शरीर में एनीमिया डेवलप हो, उस परिस्थिति में अगर आपको सांस फूलती है तो आपको क्या करना है। इसमें आपको दो दवाएं प्रयोग करनी है दोस्तों। एक है आयोडम थर्टी पोटेंसी में, जिसकी दो बूंद सुबह दोपहर शाम लेना शुरू करें, और दूसरी है स्ट्रोफेंथस मदर टिंचर फॉर्म में आपको लेनी है। इसको आपको लेना है पाँच से दस बूंद। अगर बहुत ज़्यादा सीवियरली एनीमिक है और बहुत ज़्यादा ब्रेथलेसनेस है तो आप दस बूंद भी प्रयोग कर सकते हैं, अदरवाइज़ पाँच बूंद से शुरू करें। एक चौथाई कप पानी में डाल के दिन में तीन बार लेना शुरू करें। ये आपकी एनीमिया की वजह से जो आपको सांस फूलने की प्रवृत्ति, साथ में पैल्पिटेशन के ऊपर भी ये बहुत अच्छा काम करती है, आपके एनीमिया को भी रिकवर करने में हेल्प करती है। तो कमज़ोरी और एनीमिया की वजह से अगर आपको सांस फूल रही है, जैसे आप थोड़ा भी चल ले रहे हैं, आपको एक्सर्शन आते से ही थोड़ा सांस फूलने लग रही, सीढ़ी चढ़ने से सांस फूलने लग रही, स्ट्रोफेंथस बहुत अच्छी काम करती है इन सारी कंडीशन में। इसको प्रयोग करें, एटलीस्ट एक से डेढ़ महीने तक प्रयोग करें ताकि आपका एनीमिया भी कम हो जाए, आपका हीमोग्लोबिन लेवल भी बढ़ जाए और आपकी जो ये palpitation, breathlessness because of haemoglobin poorness हो रही है वो उसको भी ठीक करने में हेल्प करेगा।
तो दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट मेडिसिन हैं, आप अपने पास ज़रूर रखें। अगर इनमें से किसी भी डिजीज़ से आप सफ़रर हैं तो इस दवा को अपने पास ज़रूर मंगा के रखें, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाली है। तो बस दोस्तों आज के लिए ही इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है प्लीज़ इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है प्लीज़ चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए thank you so much, stay safe and healthy.